नमस्कार स्वागत है आपका निज बाइसकोप देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूँ आरती बिहार के मुख्यमंत्री निदीश कमार समधाने आत्रा के तहता आज नालंदा का दौरा करेंगे इस दौरान मुख्यमंत्री बिफन एलाकों में विकास योजना आउका निरिक्षन करेंगे साथ ही आम लोगों से भी मुलाकात करेंगे समधान यात्रा के दौरान मुख्यमंत्री अधिकारियों के साथ समीख शाबाठक और जीवी का दीदियों के साथ समवाद कारिक्रम में भी शामिल होंगे तो आपको बता दे कि आज मुख्यमंत्री नितिश कमार का नालंदा में समधान यात्रा पे जाएंगे इस तोरान वो जीवी का दीदियों से मुलाकात करेंगे आपको बतादी कि लगतार मुख्यमंत्री नितिश्कुमार यात्रा कर रहे हैं और समधान यात्रा के जर्ये विहार में हुए विकास कार्यों के निरिक्षन भी कर रहे हैं जाय जाय भी ले रहे हैं और इसी यात्रा के तहद आज जब मुख्यमंत्री पहुंचेंगे नालंद में और इसी खबर पे और अधिक अपडेट के लिए हमारे साथ पटना से समवाद दाता प्रणव जोड़ चुके हैं प्रणव आज मुख्यमंत्री की समधान यात्रा के तहद नालंदा जाने वाले हैं बिल्कुल देखिए बिहार के मुख्यमंत्री इंतीश कुमार आज समधान यात्रा को लेकर के नालंदा जाएंगे और देखिए नालंदा जाने की पहले कर जिस तरीके से देरास के अगर बात करें तो फाइरिंग की घटना हुई जिसके बाद प्रशाशन पुरी तरीके से सक्थ हो चुका है हर इलाके में पुलिस बल की तेनाथी की गई है और जो भी ऐसे लोग हैं जो अपरादिक छवी के हैं उन पर विश्वेश तो और पर नजा रखी गई है और उन पर लगतार मुलेटरिंग की जारी है तो लोगों से मुलकार करेंगे जहां बे मुख्यमंत्री नितिश कुमार अपने समधान यात्रा के तहते हैं सबसे पहले लोगों से मुलकार करते हैं लोगों से जारांते हैं कि उनकी क्या कुछ समस्याएं हैं जो सरकार की योजनाय चल रही है उसका कितना लाब मिल रहा है कहां पर कमी है किसको दूर किया जाए क्योंकि स्यात्रा का नामी रखा गया समधान यात्रा इसके तहट लोग भी काफी संख्या में मुख्यमंतरि नितीशकुमार के समधान यात्रा में पहुंसते हैं मिलने के लिए उनको बताते हैं अपनी समस्या और मुक्यमंतिर इंतिश कुमार तुरंट अधिकारियों को दिशा निर्देश देते हैं कि इस पर आप पहल करें उसके बाद देखें मुख्यमंतर जिश्कुमार लोगों से मुलकात करेंगे नरंदा के विपिन इलाकों में जाकर उसके बाद जीवी का दिदियों के साथ एक समबाद करेंगे उनसे भी जानेंगे कि आखिर इस तरीके से काम चल रहा है ग्रास लोट लेवल पर और क्या कुछ करने की जरुवत है उनसे सबी को लेकर के ऐख बाद जीवी का दिदियों से जानेंगे कि क्या और बहतर करना है उसके च्रीक बाद मुख्यमंतर जिश्कुमार एक समिक्षा बैठक करेंगे उस समिक्षा बैटक में जिले के जो भी प्रभारी सचीव हैं, प्रभारी मंतरी हैं, उनके साथ ही साथ जो अस्थानिय अधिकारी हैं, वो सभी मौझूद रहेंगे, मुख्यमंतरी नितिश्कुमार को बताएंगे, कि जो योजना सरकार द्वारा बनाई गई है, उस पे कितन लाब लोगों को मिल रहा है, ये सभी जानकारी देंगे और जो समस्याएं, लोगों की मुख्यमंतरी के पास आएगी, उसको भी समिक्षा बैठक में मुख्यमंतरी नितिश्कुमार रखेंगे, उसके बाद एक और समिक्षा बैठक करेंगे, उसमें जो भी विभाग से और उस बुभाग के मंतरी को मौझूद रहने का सक्तर निर्देश दिया गया है कि उस समिक्षा बैठक में वो सभी मौझूद रहेंगे और बताएंगे क्या खिर ये काम क्यों नहीं हुआ या फिर क्या समस्या रही है कैसे इसको दूर किया जाए जल से जल लोगों को लाब मेरे इन सबी चीजों को लेकर के समिक्षा करेंगे और देखिया आज नरंदा जाना है मुख्यमंतरी को लेकिन जिस तरीके से गल घटना हुई है उसके बाद प्रशाशन कह सकते हैं कि और पूरी तरीके से अलर्ट मोड में आ गया है और जहां भी बीते दिनों के अगर बात करें तो मुख्यमंतरी नितीश कुमार तीन चार दिनों से करेंगे और जीविका दीदियों से मुलाकात भी करेंगे